हेलो एवरीवन, तो कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। तो जैसे कि हमने अपने लास्ट लेक्चर में पूरा Swadeshi movement को देखा है, इसके अलावा हमने पूरा डिटेल ये जाना कि भाई जो पीजेंट्स हम लोगों ने किस तरीके से मूवमेंट्स को शुरू किया और किस तरीके से उनके जो मूवमेंट्स है वो Swadeshi movement में आकर के मिल गए, और किस तरीके से अंग्रेजों ने कोशिश किया कि भाई हम पीजेंट्स मूवमेंट को या वर्किंग क्लास के जो मूवमेंट्स हैं उनको हम लोग रोक दें। आगे इस लेक्चर को अभी तक आपने नहीं देखा जाके देखिए, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूँ, या फिर आप सर्च कर सकते हैं class ten history chapter six modern padhai, वो आपको मिल जाएगा। ठीक है, सर्च कर लो, आपको मिल जाएगा, या फिर डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं। फिलहाल हम आते हैं आज के टॉपिक के, आज के वीडियो के टॉपिक पर। हाँ, तो आज हम लोग उसी कहानी हमारा कंटिन्यू होने वाला है। उसी के बाद जैसे कि हमने बताया था कि Swadeshi movement ने एक एंटिसिपेशन जारी किया था कि भाई इसी से इंस्पायर होकर Gandhi ji ने आगे अपना मूवमेंट चलाया था, तो वो यही था हमारा चंपारण kheda satyagraha. असल में जो चंपारण है ये जगह है जो कि बिहार में हमारी पाई जाती है, खेड़ा एक जगह है जो कि हमारा गुजरात में पाया जाता है। ठीक है, अब देखते हैं कि Gandhi ji वहाँ कैसे पहुँचे, उन्होंने क्या सत्याग्रह क्यों शुरू किया। Gandhi ji के सत्याग्रह के बारे में आपको मालूम है कि इनका भाई कुछ अपना प्रिंसिपल्स थे, वो ये कि हम वायलेंस नहीं करेंगे, हम नॉन वायलेंस ही रह करके प्रोटेस्ट करेंगे। मतलब हमारा प्रोटेस्ट एकदम शांति भरा होना चाहिए, भरपूर, मतलब सिर्फ प्रोटेस्ट हमें करना है, सामने लोगों को दिखाना है, लेकिन हम उसमें किसी भी तरह का मारपीट, इस तरीके का खून बहा बहाई नहीं करेंगे। ये उनका अपना प्रिंसिपल था, वो अपने उसूल पर चला करते थे। ठीक है, ये एक चीज़ हमारा यहाँ तक क्लियर हो गया। तो लेक्चर में मेन टॉपिक पे आने से पहले अगर आप चैनल पर कोई आप नए व्यूवर्स हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि जो कंटेंट आपको यहाँ मिलेगा वो और कहीं नहीं मिलेगा। और कॉपी कलम निकाले, जो पॉइंट्स है यहाँ पर उसको लिखे। इसके अलावा जो मैं बोल रहा हूँ तो आपको जो भी लगे इंपॉर्टेंट है वो आप लिख लिया करें। ठीक है, देखो तो कहानी नाइनटीन हंड्रेड फाइव में Gandhi ji जो है वो साउथ अफ्रीका से वापस होते हैं, ये रिटर्न होते हैं आपका साउथ अफ्रीका से। Then nineteen hundred seventeen में राजकुमार शुक्ला इन्हें इन्वाइट करते हैं कि भाई आप चंपारण आए। अब वो चंपारण इसलिए नहीं बुलाते कि आप आके यहाँ किसान का हालत देखें, इसलिए नहीं, वो बुलाते हैं घूमने के लिए कि आप आइए चंपारण आइए, आपसे कुछ बातचीत करनी है। उस वक्त ये भी अंग्रेज़ के खिलाफ थे, वो लोग भी थे, तो बोले आइए कुछ बातचीत करनी, थोड़ा नाश्ता पानी भी करेंगे हम लोग, खाना पीना साथ में हो जाएगा, सारी बातें हो जाएगी। तो चंपारण वो गए। अब जब वो चंपारण गए तो पता चला भाई उन लोगों ने देखा कि चंपारण में जो किसान की हालत है, जो पीजेंट्स है, वो तो बहुत ही ज़्यादा बदतर है, मतलब ज़रूरत से ज़्यादा बदतर है, क्योंकि अंग्रेज़ उन पर बहुत तरह के जुल्म कर रहे हैं। क्या क्या जुल्म उन पर हो रहा है पहले वो मैंने बता रखा है आपको पहले लेक्चर्स में। तो अब इनको दिखा कि भाई नहीं, प्रॉब्लम तो बहुत बड़ी है। तब इन लोगों इन्होंने बोला कि ठीक है, ये जाके वहाँ किसान से मिले, ग्राउंड लेवल पे गए, किसानों से उन्होंने मुलाकात की। तो किसानों को उन्होंने बताया कि भाई अभी चंपारण की बात हुई, अभी हम लोग चंपारण पहुँचे, खेड़ा पहुँचेंगे बाद में। नाइनटीन हंड्रेड सेवनटीन वो चंपारण में थे, तो चंपारण उन्होंने पीजेंट्स से, किसानों से मुलाकात की। उन्होंने बोला कि भाई आप सत्याग्रह का रास्ता अपने, यानी कि सत्याग्रह को यूज़ करके आप प्रोटेस्ट कीजिए। उन्होंने बताया, उन्होंने लेसन्स देना शुरू किया कि किस तरीके से आपको सत्याग्रह करना है। उन्होंने बताया कि ये ये चीज़ें हैं जो भी उनके सत्याग्रह में पॉइंट्स थी, वो सारी चीज़ें आपको मालूम है, क्योंकि सत्याग्रह में क्या क्या कंडीशंस थी, ये चीज़ हो गया। तो अब जब अंग्रेज़ों को पता चला कि भाई जो Gandhi ji है वो आ गए, किसानों को बता रहे हैं, उनको लगा ये लो ऐसा लगा किसान लोग तो बुड़बक है, अभी तक कुछ नहीं किया, अब Gandhi ji बता रहा था अभी तो सीखेगा लोग, पढ़े लिखेगा तो फिर कुछ कह लगेगा। बोला उठा उसको जेल में डालो। तो पुलिस आए, Gandhi ji और उसका साथी लोग और बहुत से किसान लोग को उठा करके जेल में डाल दिए, खत्म। लेकिन जेल में डाला तो वहाँ पर ये थोड़ा सा रिस्ट्रिक्शन लगाया, कुछ दूसरा तो कोई बड़ा फ़ायदा हुआ नहीं। लेकिन एक इंक्वायरी कमीशन भी बिठाई गई उसी साल में, जब अंग्रेज़ों को जब अंग्रेज़ों ने गिरफ्तार कर लिया था Gandhi ji और कुछ साथियों को उनके, तो उन्होंने इंक्वायरी कमीशन बैठाई गई इस बात पर कि भाई पता लगाया जाए कि आखिर क्या प्रॉब्लम है ग्राउंड लेवल पर किसानों के साथ क्या प्रॉब्लम्स हो रही थी। अभी आपको पता है कि दिखावा है गवर्नमेंट की तरफ से कि उनको उनको ही पता है कि क्या हो रहा है ये चीज़ें। उन्नीस सौ अठारह में Gandhi ji पहुंच गए थे खेड़ा, यानी कि गुजरात। देखो उन्नीस सौ अठारह में Gandhi ji पहुंच गए थे खेड़ा। खेड़ा हमारा एक डिस्ट्रिक्ट है शायद, या सिटी है, मुझे सही से याद नहीं है, बट जो भी है गुजरात में है। अब उन्नीस सौ अठारह में जब गुजरात पहुँचे तो वहाँ पे भी यही सेम हाल था किसानों का। तो वहाँ पे भी जा कर के इन्होंने लोगों को सत्याग्रह का रास्ता अपनाने को बोला कि भाई आप ये यूज़ कीजिए। अब उन्नीस सौ अठारह में जब ये पहुँचे थे तो उस साल क्या हुआ था, फसल अच्छी हुई नहीं थी, फसल बिल्कुल ही ख़राब हुई थी। अब फसल जब ख़राब हुई थी तो किसान तो कर्ज लेकर के उन्होंने अपना खेती किया था, तो किसान जो कर्ज ले खेती किया तो उस पर लगान देना है उनको, लेकिन अंग्रेज लगान कम करने पे थे नहीं। उन्होंने बोल दिया कि हम लगान को कम नहीं करेंगे। अब बेचारा किसान लगान कहाँ से अदा करेगा, क्योंकि उनका तो फसल बर्बाद हो गया। इसलिए Gandhi ji ने बोला कि आप सत्याग्रह का रास्ता अपनाइए, आप प्रोटेस्ट कीजिए। तो इन लोगों ने प्रोटेस्ट करना शुरू किया इस तरीके से। अब कहीं ना कहीं कुछ तो रिजल्ट आ रहा था सामने इस चीज़ का, कुछ बेनिफिट देखने को मिल रहा था, क्योंकि अंग्रेज कुछ तो स्टेप्स ले रहे थे इस चीज़ को इम्प्रूव करने के लिए। लेकिन ओवरऑल आपको पता है कि वो बड़े ढीठ किस्म के इंसान थे, बोलते ना लातों के भूत है बातों से नहीं मानेंगे, तो वो लातों के ही भूत थे, उनको बातों से मानने की ज़रूरत थी नहीं, उनको वही चाहिए था, उठाओ दे दनादन एकदम बढ़िया से, वही चीज़ था उनके साथ। खैर तो Gandhi ji तो वो करने नहीं, तो वो तो बोले प्रोटेस्ट करो। अब इतना सारा चीज़ जो Gandhi ji कर रहे थे, इसके वजह कर क्या हुआ, लिखा है मैंने अपने तो ये अपने तरफ से लिखा है, this satyagraha made a bond between Gandhi ji and kisan. किसान और Gandhi ji के बीच में एक अच्छा खासा बॉन्ड बन गया था, उनके बीच में एक अच्छा रिलेशन स्टैब्लिश हो गया था। भाई Gandhi ji ने बताया ये करो, प्रोटेस्ट करो इस तरीके से, तो एक अच्छा रिश्ता बन गया था। बेसिकली ऐसा ही बोल सकते हैं कि जो पीजेंट्स थे वो Gandhi ji को अपने एज ए लीडर समझ रहे थे, समझ रहे थे कि भाई एक रहनुमा हमारा है, वो हमें गाइड करेगा, आगे चलेगा, हमें इन सब चीज़ों से बाहर निकालेगा। तो अब ऐसा हो गया था, इनका क्रेज किसानों के बीच में Gandhi ji का क्रेज कुछ इस प्रकार था कि अगर कहीं कुछ ऐसा अफवाह भी सुना देता था कि Gandhi ji इस जगह पे आने वाले हैं, तो सारे लोग वहाँ पर भीड़ इकट्ठा कर देते थे कि भाई Gandhi ji आ रहे हैं, और उस भीड़ में वहाँ भीड़ इकट्ठा करके नारा लगाने शुरू कर देते थे Gandhi ji के रिलेटेड। अब नारा कैसे लगता है, आपको पता है कि नारा क्या लगता है उससे, नारा एग्जैक्टली तो बुक में बताया नहीं क्या, वही सब होगा, Gandhi ji जिंदाबाद इस तरीके से होगा कुछ भी।
नारा लगाया करते थे। और इसी तरीके से इसी से रिलेटेड एक इंसिडेंट भी है कि उन्नीस सौ बीस में ये अफवाह उड़ा था कि भाई जो Gandhi ji है वो आ रहे हैं, आपका प्रतापगंज आ रहे हैं, प्रतापगढ़ आ रहे हैं, ठीक है। तो जब ये अफवाह फैला कि प्रतापगढ़ वो आ रहे हैं, तो उन्नीस सौ बीस में क्या हुआ था कि वहाँ के जो किसान थे वो लोग प्रतापगढ़ जेल में जाकर के अटैक कर दिए। बस इस उनको हिम्मत ऐसे मिली, बताओ उनको हिम्मत कैसे मिली, Gandhi ji वहाँ पे थे नहीं, बस उन्होंने अफवाह सुना कि भाई Gandhi ji आ रहे हैं, बस इस उनको हिम्मत मिली इस चीज़ से Gandhi ji आ रहे हैं, अफवाह सुन करके वो प्रतापगढ़ जेल गए और उन्होंने वहाँ हमला किया जेल में। देखो कोई खून खराबा उन्होंने किया नहीं था, उनका सेम एक मकसद था, उनका एक लीडर वहाँ पर बंद था रामचंद्र कोरा, ठीक है, वो लीडर थे किसानों के, बस उनको छुड़ाना उनका मेन मकसद था। तो वहाँ पर किसानों ने जाके हमला किया और अपने लीडर को छुड़ा के वो लेके चले आए, ये एक बात हुआ। दूसरा यही आई जे कैटनेज ये लिखते हैं कि भाई ये स्टेट, ये बोलते हैं states peasants praise Gandhi ji, ये अपना प्रेस वही नारा लगाया करते थे। उसके बाद इतना हद तक भैया किसानों का किसान बढ़ गए थे Gandhi ji के सपोर्ट की वजह कर, उनकी बातों को सुन करके, उनके सत्याग्रह को फॉलो करके, कि भैया जो क्राउड इकट्ठा हो जाती थी मैदान में भीड़ में, अब जो प्रोटेस्ट प्रोटेस्ट हो रहा है तो किसानों का क्राउड बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा भीड़ है वहाँ पर, तो उस भीड़ को कंट्रोल करने के लिए, उसको ख़त्म करने के लिए जो पुलिस है वो फायरिंग का यूज़ किया करती थी। लेकिन police used firing to control crowd, वो फायरिंग कर दिया, फायरिंग है तो कोई ना कोई हादसा हो ही जा रहा होगा, वो चीज़ तो मेंशन है नहीं, लेकिन ये लॉजिकल बात है यार, इतनी सारे भीड़ में है तो जाहिर सी बात है अगर खुलेआम फायरिंग हो रही है तो कहीं ना कहीं तो जख्मी होना है इंसान, कोई उसी पर मर भी सकता है, स्पॉट डेड भी हो सकता है, ये सारी चीज़ें। अब इसी तरीके से और Gandhi ji जो आपको पता है भैया, Gandhi ji तो इंडियन नेशनल कांग्रेस के लीडर थे, कांग्रेस तो गांधी परिवार की ही आप खेती है पूरा का पूरा। तो Gandhi ji का एक ये भी मोटिव था कि वो सही तरीके से स्टार्टिंग में जब वो उन्नीस सौ पाँच में जब आए थे इंडिया, तो उन्होंने यही इसी लेवल पे काम करना शुरू किया था कि इंडियन नेशनल कांग्रेस को हम लोग और फैलाएं ताकि लोगों तक हम एज अ पार्टी और दूर दूर तक पहुंच पाए, उन लोगों को अपने पार्टी के अंदर ले पाए, उन्हें समझा पाए कि हम किस आइडियोलॉजी के तहत चल रहे हैं और किस तरीके से हम अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ रहे हैं, ग्राउंड लेवल पर भी एंड then parliament के अंदर भी, क्योंकि पार्लियामेंट पहुंचेंगे तभी तो वहाँ पर हम अपनी बात को रख पाएंगे। ये चीज़ उनका शुरू में वही टारगेट था। फिर वो इस तरीके से किसानों के साथ जुड़े तो एक तरीके से वो किसानों के लीडर भी बन गए उनके नज़र में, उनके नज़र में वो एक रहनुमा बन के सामने आए भैया। तो इस तरीके से उन्हें किसान का भी सपोर्ट मिल गया। अब किसानों का सपोर्ट मिला तो वो सपोर्ट हमें दिखता भी, देखो ये दिखा भी था, peasants made presence in Delhi session and Amritsar session. उन्नीस सौ अठारह में दिल्ली में एक सेशन हुआ था और उन्नीस सौ उन्नीस में अमृतसर में एक सेशन हुआ था। ये सेशन हुआ था इंडियन नेशनल कांग्रेस का, इंडियन नेशनल कांग्रेस का ये सेशन हुआ था। तो इन सेशंस में पीजेंट्स जो है वो भाई बहुत भारी तादाद में वहाँ पर उन लोगों ने अपना शिरकत किया था, मतलब वो लोग उसमें मौजूद थे। तो इस तरीके से यहाँ समझ में आता है कि भाई किस तरीके से जो पीजेंट्स यानी कि उस वक्त के किसान थे वो इंडियन नेशनल कांग्रेस से अटैच्ड हो रहे थे, क्योंकि उनको लग रहा था कि भाई हाँ ये जो पार्टी है ये कहीं ना कहीं हमारे बारे में सोच रही है, तो इसके साथ अगर हम जुड़ते हैं तो हम अपने प्रॉब्लम से बाहर आ सकते हैं और जो कॉमन एनिमी है सभी के लिए उससे हम लड़ सकते हैं। तो इस तरीके से हमें ये चीज़ें समझ में आ रही थी। अब इसका तो हम लोग आगे आगे देखेंगे इंडियन नेशनल कांग्रेस के साथ किसानों का क्या रिलेशन था, ये हम लोग इसके नेक्स्ट मूवमेंट में देखेंगे, जो कि किसान और अदम ताउन तहरीक जो हमारा है उसको हम लोग देखेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर में। फिलहाल आज के लेक्चर में यहाँ तक कहानी हम लोग बंद कर देते हैं। देखो जितने पॉइंट्स मैंने यहाँ लिख रखे हैं ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हाईलाइटेड पॉइंट्स है इस आपके साथ अगर है कि बाकी आप अपने किताब का पैराग्राफ को पढ़िए जहाँ पर ये चीज़ दिया गया है, आपको चीज़ें और क्लियर होगी और वो आपको ज़्यादा हेल्प करेगी आंसर राइटिंग में। यहाँ से आपके शॉर्ट क्वेश्चन एम सी क्यू वगैरह आते हैं तो ईजिली आप कर पाओगे। मेरा मकसद ये रहता है कि भाई चीज़ों को बहुत जितना सिंपल हो सके उतना सिंपल करके मैं आप तक पहुँचा पाऊँ, और उम्मीद है कि मैं इस चीज़ में कामयाब भी हूँ। अब कितना कामयाब हूँ ये आप बता सकते हैं, क्योंकि मेरा काम कोशिश करना है और उसमें सक्सेस मैं कितना कर पा रहा हूँ ये आप ही बता सकते हैं। तो कमेंट करके बता सकते हैं आपको क्या लग रहा है, कुछ इंप्रूवमेंट की जरूरत तो, तो भी आप बता सकते हैं। भाई आप बोलोगे मैं करूँगा, बिल्कुल करूँगा, क्योंकि मैं यहाँ आपके लिए आया हूँ। फिलहाल आज के लेक्चर में बस इतना ही। हम लोग मिलेंगे अपने बहुत जल्द अगले लेक्चर में, जहाँ पर हम बात कर रहे हैं किसान और इंडियन नेशनल कांग्रेस के रिलेशनशिप के बारे में। तब तक आप पढ़ाई करते रहें। All the very best.